Hello students, welcome to my YouTube channel Sushma Raj Gupta. हम लोग कर रहे हैं B.Com second semester Corporate Accounting, जिसमें हमारा चैप्टर चल रहा है Redemption Of Preference Shares। इसकी जो बेसिक थ्योरी है हम लोग लास्ट वीडियो में कर चुके हैं। इस वीडियो में हम लोग करेंगे प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स। चलिए शुरू करते हैं। हाँ जी, नाइन्थ क्वेश्चन है। देखिए इसमें क्या दिया है कि Shreya limited has issued 1000 12% redeemable preference share of rupees 100 each. Had issued मतलब ऑलरेडी इशूड है, ठीक है। रीपेबल एट अ प्रीमियम 10%, इनको हमने 10% पे रिडीम करना है। These are to be redeem out of the cumulated reserves, इनको हमने रिजर्व से रिडीम करना है। Which are more than necessary sum required for redemption, जो कि जितनी रिडम्पशन के लिए सम चाहिए उससे ज़्यादा के रिजर्व्स हमारे पास पड़े हैं। Show the necessary entries in the books of company assuming the premium on redemption has to be written off. जो प्रीमियम ऑन रिडम्पशन है वो हमने कंपनी के सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट से यूज करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग रिडम्पशन ड्यू की एंट्री डालते हैं। रिडम्पशन कितनी अमाउंट की है, that is of 1000 preference share of rupees 100 each, amount होगी 1 लाख रुपीस, ठीक है। तो जर्नल एंट्री क्या आएगी, जर्नल एंट्री आएगी आपकी preference share capital account debit, amount आ गई 1 लाख रुपीस, ठीक है। Premium on redemption account debit, हमने प्रीमियम 10% पे करना है, 1 लाख का 10% one ten thousand, to preference share holders account 1,10,000, ठीक है, being amount due on redemption, ठीक है जी। सेकेंड एंट्री, अब हमें एक तो प्रीमियम के लिए पैसे चाहिए, एक चाहिए जो हमने कैपिटल रिडीम करनी है। तो वो कह रहा है कि हमारे पास ऑलरेडी रिजर्व्स हैं। कौन से रिजर्व्स हैं, जनरल रिजर्व। तो जनरल रिजर्व से हम लोग अमाउंट यूज करेंगे, उसको ट्रांसफ़र करेंगे किसमें, कैपिटल रिडम्पशन रिजर्व में। कितनी अमाउंट ट्रांसफ़र करेंगे, जितनी हमने रिडीम करनी है capital, that is of 1 lakh rupees.
ठीक है, और टेन थाउजेंड हमें प्रीमियम और रिडम्पशन चाहिए। उसके लिए उसने कहा है कि आप सिक्योरिटी प्रीमियम को यूटिलाइज कर सकते हो। क्वेश्चन में मेंशन किया है कि we can use security premium account. किस लिए यूज कर सकते हैं? फॉर प्रीमियम ऑन रिडम्पशन। तो सिक्योरिटी प्रीमियम से मनी लेके हमने क्या किया, प्रीमियम और रिडम्पशन में कन्वर्ट कर दी। अब वन लाख का सी आर क्रिएट हो गया और टेन थाउजेंड का प्रीमियम हो गया। तो जो वन लाख टेन थाउजेंड है जो हमने प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को मनी पे करनी है वो हम पे कर देंगे। क्या लिखेंगे? Preference share holders account debit to bank account. Amount आ गई वन लाख टेन थाउजेंड। ठीक है जी, बहुत ही सिंपल। अगर हमें इक्विटी का नहीं दिया इशू करने का, तो जितने हमारे पास जनरल रिजर्व है उससे पहले हम सी आर आर क्रिएट करेंगे और जो प्रीमियम और रिडम्पशन पे करना है वो ज़्यादातर सिक्योरिटी प्रीमियम से ही हम लोग यूटिलाइज करते हैं। तो टोटल वन लाख टेन थाउजेंड जब अरेंज हो गया तो हम पे कर देंगे। पहले ड्यू की एंट्री एंड लास्ट में पेमेंट की एंट्री आएगी। ठीक है जी, तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं टेंथ क्वेश्चन। हाँ जी, इलेवेंथ क्वेश्चन करना है हमने। जो टेंथ क्वेश्चन है उसमें मतलब कि, अ, इसी रिजर्व्स का ही दिया हुआ है। तो इलेवेंथ क्वेश्चन में two thousand preference share of rupees hundred each, company has reserve fund eighty thousand, company issued necessary equity twenty each at par for the purpose of redemption at a premium ten percent. Pass journal, यहाँ पे उसने कह दिया नेसेसरी इक्विटी शेयर्स। ठीक है, टोटल हमें चाहिए two lakh rupees, two thousand preference share of rupees hundred each, total हमें चाहिए टू लाख रुपीस। ठीक है, जिसमें से एट्टी थाउजेंड तो हमारे पास रिजर्व फंड में पड़े हैं। ठीक है, तो जो बाकी चाहिए वो हम क्या करेंगे, अ, इक्विटी इशू करेंगे। ठीक है, एट्टी थाउजेंड हमारे पास रिजर्व फंड पड़ा है और बाकी हमने इक्विटी इशू करनी है। इक्विटी जो इशू करनी है वो एट पार करनी है और जो हमने Redi-, Redemption Of Preference Shares करनी है वो एट प्रीमियम करनी है। तो अगर एट प्रीमियम करनी है तो उस केस में जर्नल एंट्री क्या होगी? हाँ जी, preference share capital two lakh rupees, ठीक है जी, premium on redemption twenty thousand rupees to preference share holders account two lakh twenty thousand rupees. ठीक है, अब यहाँ पे जो ट्वेंटी थाउजेंड प्रीमियम है तो जनरल रिजर्व में से हम लोग पहले क्या करेंगे, प्रीमियम ऑन रिडम्पशन यूटिलाइज करेंगे। क्यों? क्योंकि बाकी का हमने सी आर आर क्रिएट करना है, बाकी हमने इक्विटी इशू करनी है और इक्विटी एट पार इशू करनी है। अब जो जनरल रिजर्व है या रिजर्व फंड लिखा हुआ है तो यहाँ रिजर्व फंड ही वर्ड यूज़ करेंगे। तो रिजर्व फंड में से हम लोग जो बाकी अमाउंट बची है उसका सी आर आर क्रिएट करेंगे। टोटल एट्टी थाउजेंड था ना, ट्वेंटी हमने क्या किया, प्रीमियम के लिए यूज़ कर लिया, सिक्सटी हमने सी आर आर क्रिएट कर लिया। अब जो बाकी बचा है वो हम क्या करेंगे, इक्विटी इशू करेंगे। बाकी कितनी अमाउंट बची है आप लोगों ने यहाँ पे बीइंग जरूर लिखना है, ठीक है जी। Bank account debit, equity at par है टू इक्विटी Share Capital, ठीक है जी, इक्विटी एट पार है तो हमने टोटल टू लाख कैपिटल चाहिए थी, जिसमें से सिक्सटी थाउजेंड हमने सी आर आर क्रिएट कर दिया। तो जो बाकी अमाउंट बची है वन फोर्टी की हम क्या करेंगे, इक्विटी इशू करेंगे। क्यों? क्योंकि हमने टू लाख कंप्लीट करना है। अगर वो कहता सारी इक्विटी इशू कर दो, रिजर्व में कोई पैसा नहीं है, तो हम लोग क्या करते, टू लाख रुपीस की इक्विटी इशू करते। बट उसने कहा है कि एट्टी थाउजेंड जनरल रिजर्व में है और आपने पहले जनरल रिजर्व को यूज़ करना है, उसके बाद आपने इक्विटी इशू करनी है। तो पहले हम क्या करेंगे, जनरल रिजर्व यूज़ करके या रिजर्व फंड यूज़ करके फिर हम बाकी की इक्विटी इशू करेंगे। एट द एंड एंट्री क्या होगी, preference share holders account debit to bank, ठीक है। तो कितनी अमाउंट आएगी, टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है जी, जो हमने ड्यू की एंट्री डाली थी। हाँ जी, नेक्स्ट हम ले रहे हैं सेकंड क्वेश्चन, जिसमें दिया है company wishes to redeem the preference shares of rupees one lakh at a premium five percent and for the purpose issued five thousand equity share of rupees ten each at a premium five. अब इसमें कितनी इक्विटी इशू करनी है वो हमें दी हुई है, ठीक है ना। जो लास्ट क्वेश्चन था उसमें इक्विटी कितनी इशू की करनी है वो नहीं बताया था, उसने कहा था कि जनरल रिजर्व में इतने पैसे पड़े हैं। अब पहले हम इक्विटी इशू करेंगे, फिर जितनी अमाउंट रिक्वायर्ड है वो हम लोग जनरल रिजर्व और सरप्लस से यूटिलाइज करेंगे, और जो हमने प्रेफरेंस शेयर्स रिडीम करने हैं वो एट अ प्रीमियम करने हैं।
हाँ जी, फर्स्ट एंट्री आएगी preference share capital account debit to premium on redemption account debit to preference share holders. हाँ जी, हमें दिए preference share capital 1 lakh rupees, 5% premium आ गया, 1,05,000 आ गया। ठीक है, अब उसने हमें इक्विटी दी हुई है कि इक्विटी कितनी इशू करनी है। Bank account debit to equity share capital to security premium. अब जो हमने इक्विटी इशू करनी है 50,000 इशू करनी है। ठीक है, प्रीमियम आ गया 5%, 2500, 52,500। ठीक है जी, थर्ड स्टेप, हमें प्रीमियम चाहिए कितना, 5,000, और हमारे पास नया प्रीमियम कितना आया, 2500, चाहिए कितना, 5,000। तो हम लोग प्रीमियम अरेंज करेंगे। कैसे अरेंज करेंगे? सिक्योरिटी प्रीमियम से हम लोग जितने भी अमाउंट आई है पहले तो वो लेंगे, कितनी, 2500, बाकी जो बच गया, ठीक है ना, वो हम सरप्लस से भी ले सकते हैं और जनरल रिजर्व से भी ले सकते हैं। तो दोनों में पैसे पड़े हैं, तो हमने 2500 जो है सरप्लस से लिया, फिर हमने जो प्रीमियम और रिडम्पशन हमें चाहिए था वो हमने यूटिलाइज कर लिया। पॉइंट समझ के, तो यहाँ पे जो प्रीमियम चाहिए था वो हमें मिल गया। अब जो कैपिटल है वो 1 लाख है, ठीक है, इक्विटी कैपिटल हमने इशू की है, यहाँ चाहिए कितनी, 1 लाख, इशू की है 50,000, तो 50,000 कहाँ से लेंगे, 50,000 हम लोग जनरल रिजर्व से भी ले सकते हैं। ठीक है, जनरल रिजर्व में हमारे पास कितनी अमाउंट पड़ी है, 50,000, तो जनरल रिजर्व से हम लोग 50,000 कवर करेंगे। ठीक है, तो किस में ट्रांसफ़र करेंगे, सीआरआर में। ठीक, जो लास्ट क्वेश्चन था उसमें हमें जनरल रिजर्व लिमिटेड दिए थे और उन्होंने कहा था कि बाकी की इक्विटी करो। इस क्वेश्चन में उन्होंने कहा है कि इक्विटी इतनी इशू करो, हमने इक्विटी उतनी इशू कर दी, जो बाकी हमें चाहिए था 1 लाख में से वो हमने सीआरआर क्रिएट किया, कहाँ से, जनरल रिजर्व से। सिंपल सी बात है, यहाँ पे थोड़ा यही देखना है कि हमें अमाउंट कितनी चाहिए और अब वो अमाउंट हम कहाँ कहाँ से ले सकते हैं।
हाँ जी, एट द एंड हमने प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स को जो अमाउंट पे करनी है वो पे कर दी, दैट इज़ 1,05,000। ठीक है, तो इस तरह से प्रेफरेंस शेयर्स को रिडीम करना है। सबसे पहले हमने ड्यू की एंट्री डालनी है, फिर हमने प्रीमियम को अरेंज करना है। प्रीमियम अरेंज कर लिया, ठीक है, फिर हमें दिया कि इक्विटी इशू करनी, हमने इक्विटी इशू कर दी, जो बाकी बचा वो सी आर आर क्रिएट करना है। अगर बाकी अमाउंट नहीं बचती तो सारी इक्विटी भी इशू कर सकते हैं, सारा सी आर आर भी कर सकते हैं, आधी इक्विटी आधा सी आर आर भी कर सकते हैं, पहले सी आर आर बाद में इक्विटी भी कर सकते हैं। It depends upon the question. तो जैसा क्वेश्चन में दिया होगा हमें वैसे ही करना होगा। पिछले क्वेश्चन में मैंने पहले सी आर आर क्रिएट किया था 60,000 का, उसके बाद इक्विटी इशू की थी। क्यों? क्योंकि उसने कहा था जितनी अमाउंट बची वो इक्विटी। इस क्वेश्चन में उसने कहा इक्विटी इतनी इशू करो बाकी सी आर आर करो, तो पहले मैंने इक्विटी इशू कर दी, बाद में सी आर आर कर दिया। मीन्स क्वेश्चन की स्टेटमेंट को अच्छे से समझ के फिर करना है। हाँ जी, सेवन्थ क्वेश्चन कर रहे हैं। इसमें हमें दिया है, अ, हमें जो है बैलेंस शीट दी हुई है, डेबिट और क्रेडिट, ये एसेट साइड है, लायबिलिटी साइड है, Share Capital होगी, security premium, capital reserve, revenue reserves and debentures. ठीक है, तो यहाँ fixed asset, investment, cash, other current assets. ठीक है जी, तो इसके साथ ही नीचे हमें दिया है both the redeemable and debentures भी, हमने जो है रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स और डिबेंचर्स दोनों को रिडीम करना है। और इसके लिए कंपनी 2000 equity share of rupees 100 each at a premium, अ, क्या करेगी, इशू करती है। और इसने इन्वेस्टमेंट 90,000 की सेल की है और इसने, अ, जो है बैंक लोन अरेंज किया है। कितना बैंक लोन अरेंज किया that is not given in the question. वो कहता है जितना नेसेसरी है, तो कितना नेसेसरी है वो हम खुद फाइंड करेंगे। The redemption was duly carried on, give the journal entries and prepare the balance sheet of the company immediately afterwards. ठीक है, तो यहाँ पे आप, अ, देख लो क्वेश्चन। ठीक है, कल्याणी पब्लिकेशन की बुक से ये क्वेश्चन लिया गया। हाँ जी, सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग प्रेफरेंस Share Capital, तो प्रेफरेंस शेयर इन्होंने लिखा है 7% प्रेफरेंस शेयर, तो 7% Preference Share Capital, ठीक है, अमाउंट आ गई 3 लाख।
to preference share holders, ठीक है, preference Share Capital to preference share holders due की एंट्री डालेंगे। इसी तरह 6% डिबेंचर्स, क्योंकि उसने कहा डिबेंचर्स और प्रेफरेंस दोनों को रिडीम करना है, ठीक है, टू डिबेंचर होल्डर्स अकाउंट, ठीक, अगेन इट इज 3 लाख रुपीस, ठीक है जी। अब उसने कहा है कि इन्वेस्टमेंट सेल कर दो, तो बैंक अकाउंट डेबिट कितने की सेल करनी है, 90,000। इन्वेस्टमेंट है कितने की, दैट इज ऑफ रुपीज 1 लाख, ठीक है। जो 10,000 उस पे लॉस आ गई वो हम क्या करेंगे, जो हमारे पास रेवेन्यू रिजर्व्स पड़े हैं ना उनको डेबिट कर देंगे। बोलो क्लियर है यहाँ तक, ओके। हाँ जी, नेक्स्ट हमने इक्विटी इशू की है two, 2000 equity shares, bank account debit to equity Share Capital to security premium. 2 lakh की इक्विटी आ गई, 20,000 प्रीमियम आ गया, 2,20,000 कैश रिसीव हो गया, ठीक है। अब हमें प्रेफरेंस चाहिए कितनी थी, 3 लाख रुपीस, जिसमें से 2 लाख की हमने इक्विटी जो है वो इशू कर दी, ठीक है। तो हमें 1 लाख का क्या चाहिए, सी आर आर। हमें क्या चाहिए, 1 लाख रुपीस का सी आर आर। क्यों, टोटल 3 लाख चाहिए, 2 लाख का इक्विटी आ गया, तो बाकी हम लोग कहाँ से लेंगे, रेवेन्यू रिजर्व से। रेवेन्यू रिजर्व्स में 2 लाख रुपीस पड़े हैं, तो जिसमें से 10,000 हम ऑलरेडी यूज़ कर चुके हैं, तो 1 लाख हमने और यूज़ कर लिया, ठीक है जी। सी आर आर क्रिएट हो गया। ये जो सिक्योरिटी प्रीमियम हमारे पास आया इसको यूज़ नहीं करेंगे। क्यों यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि जो प्रेफरेंस शेयर्स रिडीम करने वो एट पार रिडीम करने, there is no need to use the security premium, ठीक है जी। अब हमने पॉइंट करना है जो हमें क्वेश्चन में दिया था कि बैंक लोन हमें जितना चाहिए उतना अरेंज करेंगे। वी आर टू फाइंड कि हमें बैंक लोन चाहिए कितना, ठीक है। तो ये वर्किंग नोट्स हैं एक तरह के। तो पहले आप देखो कि हमने प्रेफरेंस शेयर्स को जो रिडीम करना है उसके लिए हमें कितने अमाउंट चाहिए, दैट इज़ 3 लाख रुपीस। और जो हमने डिबेंचर्स को रिडीम करना है 3 लाख हमें उसके लिए चाहिए, टोटल हमें चाहिए 6 लाख रुपीस। उस 6 लाख में से हमारे पास अमाउंट आई कितनी है, अमाउंट ऑन Share Capital. अभी हमने Share Capital इशू की थी तो वहाँ से हमें अमाउंट आई है 2,20,000।
अमाउंट कितनी आई है, टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड। और एक हमने इन्वेस्टमेंट सेल की थी, तो इन्वेस्टमेंट सेल करने से हमारे पास बैंक में कितनी अमाउंट आई है, नाइन्टी थाउजेंड। ठीक है, तो इसके अलावा हमारे पास ऑलरेडी कैश पड़ा कितना है, that is to lakh. Already हमारे पास कैश है टू लाख रुपीस। तो टोटल हमें चाहिए सिक्स लाख रुपीस और हमारे पास अमाउंट पड़ी है फाइव लाख टेन थाउजेंड। तो इट मीन्स कि हमें लोन कितने का चाहिए, नाइन्टी थाउजेंड का लोन चाहिए। पॉइंट समझ के सिक्स लाख हमने रीपे करने हैं और हमारे पास अमाउंट है five lakh ten thousand, we need ninety thousand. ठीक है जी, तो अब हम बैंक लोन की एंट्री डालेंगे। एंट्री क्या होगी, bank account debit to bank loan account. ठीक है, तो अमाउंट आ जाएगी वही जो अभी हमने फाइंड की है नाइन्टी थाउजेंड। वर्किंग नोट आपने एट द एंड करने हैं, ठीक है, तो मैं तो वीडियो के पर्पज से यहाँ कर रही हूँ। इसके बाद हमने क्या करना है, इनको पेमेंट करनी है preference share holder to bank, debenture holders to bank. ठीक है, हाँ जी, preference share holder account debit to bank account, amount आ गई थ्री लाख रुपीस। ठीक है, then debenture holders account debit to bank, again it is three lakh. ठीक है जी, अब हम इसकी बैलेंस शीट बनाएंगे। हाँ जी, बैलेंस शीट का प्रॉपर परफॉर्मा उसी तरह से, सबसे पहले शेयर होल्डर्स फंड, तो शेयर होल्डर फंड में आएगी Share Capital. ठीक है, तो जैसा क्वेश्चन में हमें दी हुई है Share Capital rupees five lakh, ठीक है ना, फाइव लाख तो ये होगी जो हमारे पास पहले पड़ी है, प्लस टू लाख हमने नई कैपिटल इशू की थी। ठीक है, तो टोटल हमारी Share Capital होगी five lakh plus two lakh, it is seven lakh. ठीक है, तो ये सेवन लाख हम लोग क्या करेंगे, यहाँ कैपिटल में नोट करेंगे। ठीक है जी, सेकंड हमारी आ गई रिजर्व्स एंड सरप्लस। हाँ जी, कैपिटल रिजर्व हमें ऑलरेडी वन लाख रुपीस दिया हुआ है, रेवेन्यू रिजर्व्स हमें टू लाख दिया है। तो उसमें क्या हुआ कि जो टू लाख रुपीस हमें रेवेन्यू रिजर्व्स दिया हुआ था, टेन थाउजेंड तो हमने वो यूज़ कर लिया loss on sale of investment, तो वन लाख हमने सी आर आर में कन्वर्ट कर दिया, तो टू लाख में से हमारे पास जो रेवेन्यू रिजर्व बचेगा that will be ninety thousand. ठीक है, और इसके अलावा हमने सी आर आर क्रिएट किया है, वो आएगा किसमें, रिजर्व्स एंड सरप्लस में। और जो सिक्योरिटी प्रीमियम है हमारे पास पहले था फिफ्टी थाउजेंड, फिर हमने जो इक्विटी नहीं इशू की, इक्विटी ट्वेंटी थाउजेंड प्रीमियम पे इशू की, तो फिफ्टी हमारे पास ऑलरेडी था, ट्वेंटी थाउजेंड की हमने इक्विटी इशू कर दी, तो सेवेंटी थाउजेंड हमारे पास सिक्योरिटी प्रीमियम आ गया। और सी आर आर मैंने अभी बताया आपको कि वन लाख का हमने क्रिएट किया। जो कैपिटल रिजर्व है वो ऑलरेडी हमारे पास वन लाख का पड़ा है, हमने उसका कुछ नहीं किया। जो रेवेन्यू रिजर्व्स हैं वो हमारे पास अब नाइन्टी थाउजेंड के हैं। तो अगर देखा जाए तो ये बन के हमारे पास थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड, तो रिजर्व्स एंड सरप्लस में अमाउंट आएगी थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड। ठीक है, इसके बाद हमारे पास क्रेडिटर्स, वो हमारे पास पहले भी वन फिफ्टी के थे, अब भी वन फिफ्टी के हैं। और नाइन्टी थाउजेंड का अगर आपको, अ, हमने यहाँ पे क्या किया था, अ, बैंक लोन, ठीक है, बैंक ओवरड्राफ्ट या बैंक लोन लिया था। ठीक है, तो टोटल हमारी जो लाइबिलिटी साइड आ गई दैट इज ऑफ थर्टीन लाख। ठीक है, फिक्स्ड एसेट्स को हमने कुछ नहीं किया, तो जो फिक्स्ड एसेट्स थे पहले भी हमारे पास एट लाख के थे, अब भी हमारे पास एट लाख के हैं। ठीक है, करंट एसेट्स हैं वो भी एज इट इज़ फाइव लाख के हैं। ठीक है, तो एक बार मैं आपको बैलेंस शीट दिखाती हूँ दोबारा से। तो बैलेंस शीट में आप देखो कि जो फिक्स्ड एसेट्स हैं वो एट लाख के हैं, जो करंट एसेट्स हैं फाइव के हैं। इन्वेस्टमेंट हमने सेल कर दी, कैश हमारा सारा यूटिलाइज हो गया for the repayment of debentures holder and preference share holder. और अगर बैलेंस शीट देखें तो ये thirteen lakh, both sides are equal. तो इस तरह से हमने क्वेश्चन करना है। ठीक है जी, तो, अ, तो हमने जितने भी प्रैक्टिकल्स किए इनको अच्छे से रिवाइज करो। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसके फर्दर जो थोड़े टिपिकल एग्जांपल्स हैं, क्वेश्चंस हैं, वो करेंगे। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमेशा खुश रहें। Thank you.